हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं JHARKHAND UPDATE. दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। दोस्तों आज के इस सेशन में हम लोग झारखंड Who's Who के अंतर्गत देखने वाले हैं झारखंड के मंत्रिमंडल के बारे में। वर्तमान में झारखंड मंत्रिमंडल में कौन-कौन सदस्य शामिल हैं, कितने व्यक्ति मंत्री हैं और उनके बारे में विशेष क्या है, किस विधानसभा क्षेत्र से वे चुनाव जीत कर आए हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग इस सेशन में जानने वाले हैं। इसके अलावा एक और बात बता दें कि इससे पहले भी एक सेशन पहले हो चुका है इसका, जिसमें हम लोगों ने जाना था झारखंड के जो प्रमुख पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं झारखंड में, उसके प्रदेश अध्यक्ष कौन हैं, इसके अलावा मुख्यमंत्री, राज्यपाल और प्रमुख ऑफिस बियरर कौन है, जैसे मुख्य सचिव कौन है, महाधिवक्ता कौन है और हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं, ऐसे जो प्रमुख ऑफिस बेयरर हैं उनके बारे में भी हम लोग जान चुके हैं। इसके अलावा प्रमुख वीसी जो हैं प्रमुख विश्वविद्यालय के झारखंड के, उनके बारे में, स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन के प्रेसिडेंट्स के बारे में बारे में लोकसभा राज्यसभा के सदस्य कौन-कौन हैं झारखंड से, उन सबों के बारे में हम लोग उस सेशन में जान चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा। दोस्तों आपको बता दें जो ये अपडेट है मंत्रिमंडल के बारे में, यह नवंबर 2023 के अनुसार है। तो आइए देखते हैं इस सेशन को। आपको बता दें वर्तमान में झारखंड में जो सरकार है, झारखंड मुक्ति मोर्चा के साथ इसके सहयोगी दल भी इसमें शामिल हैं और जो दो सहयोगी दल हैं झारखंड सरकार में झारखंड मुक्ति मोर्चा के साथ, वह है इंडियन नेशनल कांग्रेस और आरजेडी यानी राष्ट्रीय जनता दल। यानी झारखंड के मंत्रिमंडल में तीन पार्टी के सदस्य शामिल हैं, झारखंड मुक्ति मोर्चा, इंडियन नेशनल कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल। आपको बता दें कि 2019 में यह सरकार बनी थी सहयोगियों के साथ और वर्तमान में इसका नेतृत्व कर रहे हैं hemant_soren जो मुख्यमंत्री हैं। और वर्तमान में जो मुख्यमंत्री के सदस्य हैं मुख्यमंत्री सहित वे वे हैं ग्यारह और ग्यारह वर्तमान में झारखंड में मंत्री हैं। आपको बता दें कि भारतीय संविधान में अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में यह प्रावधान किया गया है, राज्यपाल को सहायता और सलाह देने के लिए राज्य में एक मंत्रिपरिषद का गठन किया जाएगा जिसके मुखिया मुख्यमंत्री होते हैं और इसी के तहत झारखंड में यह व्यवस्था की गई है और भारत के सभी राज्यों में ये व्यवस्था है अनुच्छेद एक सौ तिरसठ के तहत ही। वैसे एक और बात बता दें कि 2003 में इक्यानबेवा यानी 2003 में इक्यानवेवां संविधान संशोधन किया गया था, जिसमें यह प्रावधान किया गया था कि मुख्यमंत्री सहित मंत्रिमंडल में कुल सदस्यों की संख्या 12 से अधिक नहीं हो सकती है। वैसे ये जो संविधान संशोधन था, इसमें यह कहा गया है कि कोई भी विधायिका में जो विधानसभा के सदस्य होंगे या विधायिका के सदस्य होंगे, उसके 15 प्रतिशत से अधिक मंत्रिमंडल में व्यक्ति शामिल नहीं हो सकते हैं। इसके अनुसार झारखंड में जो अधिकतम मंत्रिमंडल के सदस्य हो सकते हैं वह 12 हो सकते हैं और वर्तमान में 11 मंत्री हैं। अभी भी एक मंत्री और जोड़ा जा सकता है झारखंड के मंत्रिमंडल में। और यह जो संविधान संशोधन किया गया था, यह राज्यों के अलावा केंद्र में भी लागू होता है। ये जो प्रावधान है दोस्तों 15 परसेंट का, यानी जो विधायिका है उसका 15 परसेंट से अधिक मंत्री नहीं हो सकते हैं मंत्रिमंडल में, वह राज्यों के साथ केंद्र में भी लागू होता है। आइए अब आगे बढ़ते हैं और मंत्रिमंडल के बारे में हम लोग जानते हैं। शुरुआत करते हैं मुख्यमंत्री से। मुख्यमंत्री वर्तमान में है हेमंत सोरेन और मुख्यमंत्री के अलावा उनके पास कार्मिक यानी पर्सनल, प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग, गृहमंत्री भी वर्तमान में मुख्यमंत्री ही हैं। मंत्रिमंडल सचिवालय तथा एवं निगरानी विभाग, संसदीय कार्य रहित साक्षरता, स्कूली शिक्षा विभाग भी उनके पास है। आपको बता दें कि यह विभाग अब हेमंत सोरेन के पास आ गया है, क्योंकि जो पहले मंत्री थे जगरनाथ महतो, जिनका निधन हो गया, उसके बाद हेमंत सोरेन ने स्कूली शिक्षा विभाग, साक्षरता विभाग अपने पास रख लिया है। साथ ही वैसे विभाग जो किसी भी मंत्री को आवंटित नहीं किया गया है या वो विभाग जो कोई भी नहीं संभाल रहा है, वह मुख्यमंत्री के पास है। आपको बता दें कि वर्तमान में जो हेमंत सोरेन हैं मुख्यमंत्री, ये ग्यारहवें मुख्यमंत्री हैं झारखंड के और इससे पहले वे डिप्टी सीएम भी रह चुके हैं, यानी उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं अर्जुन मुंडा के कार्यकाल में 2010 से 13 के दौरान। इसके अलावा वो राज्यसभा के सदस्य भी रहे हैं 2009 से 10 के दौरान कुछ दिनों तक रहे थे। बाद में विधानसभा चुनाव के कारण उन्हें उन्होंने यह पद छोड़ दिया था। इसके अलावा झारखंड के वो वर्तमान में कार्यकारी अध्यक्ष भी हैं और वर्तमान में बरहेट विधानसभा से वह विधायक हैं। बरहेट विधानसभा आपको बता दें कि साहेबगंज जिले में या साहेबगंज लोकसभा क्षेत्र में स्थित एक विधानसभा क्षेत्र है। वैसे एक और बात बता दें कि 2019 में जब चुनाव हुआ था विधानसभा का, तो हेमंत सोरेन दो विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़े थे, एक साहेबगंज के बरहेट से और दूसरा दुमका से। बाद में उन्होंने दुमका से त्यागपत्र दे दिया था, जहां से उपचुनाव हुआ और बाद में इनके छोटे भाई बसंत सोरेन वर्तमान में विधायक हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि दूसरे बार वह सीएम बने हैं, इससे पहले भी वो एक बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं झारखंड के।
और जो पहली बार सीएम बने थे वो बने थे 2013-14 में। तो ये था दोस्तों हेमंत सोरेन के बारे में। आइए अब दूसरे मंत्रिमंडल के सदस्य के बारे में जानते हैं। झारखंड में दूसरे मंत्रिमंडल सदस्य हैं, मंत्रिमंडल के सदस्य हैं श्री बादल पत्रलेख, जो कृषि सहकारिता एवं पशुपालन विभाग संभाल रहे हैं। आपको बता दें कि ये दुमका में जरमुंडी विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं और इंडियन नेशनल कांग्रेस के ये सदस्य हैं, यानी कांग्रेस के विधायक हैं। वहीं हफीजुल हसन अंसारी की बात करें तो पर्यटन, अल्पसंख्यक कल्याण, खेल, कला एवं संस्कृति, युवा कार्य एवं निबंधन विभाग देख रहे हैं। हफीजुल हसन अंसारी के बारे में बता दें कि ये झारखंड मुक्ति मोर्चा से विधायक हैं और वर्तमान में देवघर के मधुपुर विधानसभा क्षेत्र से वे विधायक हैं। इनके फादर भी मंत्री थे और उनके निधन के बाद ही हफीजुल हसन अंसारी को झारखंड के मंत्रिमंडल में शामिल किया गया था और इनके पिता थे हाजी हुसैन अंसारी। अगले मंत्रिमंडल में सदस्य हैं, अगले सदस्य हैं मंत्रिमंडल के दोस्तों आलमगीर आलम। पंचायती राज, ग्रामीण कार्य, ग्रामीण विकास एवं संसदीय कार्य विभाग देख रहे हैं आलमगीर आलम। ये भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के सदस्य हैं और अगर आलमगीर आलम के विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो यह पाकुड़ विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं। श्री सत्यानंद भोक्ता वर्तमान में श्रम, रोजगार, प्रशिक्षण और कौशल विकास मंत्रालय देख रहे हैं और श्री सत्यानंद भोक्ता आरजेडी से विधायक हैं और एकमात्र विधायक हैं झारखंड के जो मंत्री है, यानी मंत्रिमंडल में शामिल हैं और ये चतरा विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं। छठे सदस्य हैं श्रीमती joba manjhi. आपको बता दें कि महिला बाल विकास व सामाजिक सुरक्षा विभाग देख रही हैं श्रीमती joba manjhi. यह पश्चिमी सिंहभूम के मनोहर मनोहरपुर विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं और ये जेएमएम से की सदस्य हैं, यानी जेएमएम की विधायक हैं। आपको बता दें कि ये प्रथम मंत्रिमंडल में, यानी 2000 में जो गठन हुआ था मंत्रिमंडल बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में, उसमें भी ये पर्यटन, महिला एवं बाल कल्याण विभाग देख रही थी और साथ में इनके पास आवास विभाग भी था। एक और बात बता दें इनके बारे में कि एक पार्टी थी इनकी यूजीडीपी, जिसका पूरा नाम है दोस्तों यूनाइटेड गोन्स डेमोक्रेटिक पार्टी। बाद में इस पार्टी का इन्होंने जेएमएम में 2014 में विलय कर दिया था और इस पार्टी से भी वो झारखंड से विधायक रह चुकी है। आइए अब नेक्स्ट मंत्री के बारे में जान लेते हैं और ये है चंपई सोरेन, जो वर्तमान में परिवहन, अनुसूचित जाति एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण, अनुसूचित जनजाति विभाग देख रहे हैं। अगर चंपई सोरेन की बात करें तो ये भी झारखंड मुक्ति मोर्चा के सदस्य हैं, जेएमएम से विधायक हैं चंपई सोरेन और सरायकेला विधानसभा क्षेत्र से ये विधायक हैं। सरायकेला विधानसभा क्षेत्र सरायकेला खरसावां जिले का एक विधानसभा क्षेत्र है।
नेक्स्ट मंत्री के बारे में हम लोग जान लेते हैं, यह है रामेश्वर उरांव। ये सबसे ज़्यादा एजुकेटेड मंत्री हैं वर्तमान में झारखंड मंत्रिमंडल में, जो वर्तमान में वित्त, वाणिज्य कर, खाद्य योजना एवं विकास, सार्वजनिक वितरण और उपभोक्ता मामले के मंत्री हैं झारखंड में। श्री रामेश्वर उरांव के बारे में बता दें, डॉक्टर रामेश्वर उरांव के बारे में बात कर दें तो ये भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के सदस्य हैं और लोहरदगा से ये विधायक हैं। आपको बता दें कि ये इंडियन पुलिस सर्विस में रह चुके हैं, यानी आईपीएस रहे हैं। वीआरएस इन्होंने लिया था, उसके बाद राजनीति में प्रवेश किया। लोहरदगा से ये दो बार एमपी भी रह चुके हैं और केंद्र में राज्य मंत्री भी रह चुके हैं। आपको बता दें कि मनमोहन सिंह सरकार के दौरान जनजातीय विभाग ये देख रहे थे, जिसमें ये राज्य मंत्री थे। इसके अलावा अनुसूचित जनजाति आयोग के ये अध्यक्ष भी रह चुके हैं श्री रामेश्वर उरांव। श्रीमती बेबी देवी महतो की बात कर ले दोस्तों तो श्रीमती बेबी देवी महतो भी जेएमएम की विधानसभा सदस्य हैं। आपको बता दें कि जगन्नाथ महतो की ये पत्नी है, जिनका निधन हो गया था कुछ दिनों पहले। बाद में जो उपचुनाव हुआ उसमें बेबी देवी महतो चुनाव लड़ी और डुमरी विधानसभा से जीत गई। डुमरी विधानसभा क्षेत्र आपको बता दें कि गिरिडीह जिले के अंतर्गत आने वाला एक विधानसभा क्षेत्र है और पूर्व शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो की पत्नी हैं बेबी देवी। अगले मंत्री हैं श्री मिथिलेश ठाकुर, जो पेयजल एवं स्वच्छता विभाग देख रहे हैं। इनके बारे में आपको बता दें कि मिथिलेश कुमार ठाकुर भी झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक हैं और वर्तमान में गढ़वा विधानसभा से ये विधायक हैं, जो कि गढ़वा जिले में अंतर्गत आता है। और इनके बारे में एक और बात बता दें कि झारखंड में एक स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन है, फुटबॉल ऑर्गेनाइजेशन एसोसिएशन, यानी कह सकते हैं कि झारखंड फुटबॉल एसोसिएशन, इसके ये अध्यक्ष भी हैं। वहीं बन्ना गुप्ता की बात करें तो बन्ना गुप्ता वर्तमान में इंडियन नेशनल कांग्रेस के सदस्य हैं, यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस के यह विधायक हैं और वर्तमान में स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग, आपदा प्रबंधन विभाग देख रहे हैं। जमशेदपुर पश्चिम, जो कि पूर्वी विधानसभा क्षेत्र, पूर्वी सिंहभूम जिले का एक विधानसभा क्षेत्र है, वहाँ से विधायक हैं। और ये भी एक प्रमुख स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन है, झारखंड हैंडबॉल एसोसिएशन, इसके भी ये बन्ना गुप्ता अध्यक्ष हैं। इस तरह दोस्तों अब तक हम लोगों ने देख लिया झारखंड के सभी मंत्रिमंडल के सदस्यों के बारे में डिटेल में। और एक और बात बता दें कि झारखंड में वर्तमान में दो महिला जो सदस्य हैं वो मंत्रिमंडल में शामिल हैं और ये दो महिला जो मंत्री हैं ये हैं एक joba manjhi और दूसरी है baby devi। इसके अलावा अगर पॉलिटिकल पार्टीज़ की बात करें तो ग्यारह में से छः जेएमएम के मंत्री हैं, hemant_soren खुद, हफीजुल हसन अंसारी, joba manjhi, Champai Soren, baby devi और मिथिलेश कुमार ठाकुर, ये सभी झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक हैं। वहीं इंडियन नेशनल कांग्रेस के चार विधायक हैं जो मंत्री हैं, बादल पत्रलेख, आलमगीर आलम, डॉक्टर Rameshwar_oraon और बन्ना गुप्ता। वहीं आरजेडी की बात करें तो एकमात्र विधायक है आरजेडी के जो मंत्रिमंडल में शामिल हैं वह हैं सत्यानंद भोक्ता। ये था दोस्तों आज का सेशन, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक जुड़े रहिए JHARKHAND UPDATE के साथ। धन्यवाद।